हेलो दोस्तों, welcome to Anuj study group. I hope you are doing well. दोस्तों आज हम बात करने वाले the Hindu current affair, इसके हमारी इंपॉर्टेंट रिगार्डिंग जो इंपॉर्टेंट और टॉपिक्स के बारे में। बेसिकली ये जो टॉपिक सब एक दिन लेट चौबीस तारीख है, because because चौबीस दिसंबर का क्या होने का क्योंकि वीडियो अपलोड होने का कुछ अपने सामने एक थोड़ी प्रॉब्लम हो गई, उसकी वजह से वीडियो पर नहीं अपलोड हो पाई, लेकिन अब कंटिन्यूसली अपलोड हो गई। स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं वो है एक क्या जो फर्स्ट आर्टिकल जो आया था उसकी क्या है, ये जो नेशनल फूड सिक्योरिटी है उसके अंडर आया था, जो राशन कार्ड वगैरह मिल, राशन जो मिलता है उसके ऊपर, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो भी दिया है जो इक्यासी करोड़ लोगों को फ्री में फ्री में क्या फूड अवेलेबल कराया है, और ये एक साल के लिए और बढ़ गया है, क्योंकि अब ये अब हम लोगों को मिलेगा 31 दिसंबर 2023 तक, 2023 तक हमें फ्री में राशन मिलेगा, जो फ्री में राशन देने की गवर्नमेंट ने बात की है, उसके बारे में ये आर्टिकल आया है। लेकिन हमारे एग्जाम पॉइंट हम अगर जीएस से इंटरलिंक करूँ तो देखो यहाँ पे हम देखते हैं तो देखो फर्स्ट सबसे पहला नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो एक वन ईयर के लिए एक्सटेंड किया गया है, ये नेशनल फूड सिक्योरिटी जो बेसिकली है, ये जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो है वो 2013 में लाया गया था, और इसका लाने का मेन इंटेंशन क्या था कि इंडिया में क्या था वो उस टाइम में मतलब बहुत ज़्यादा फूड्स फूड के रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। अभी देखें हम इंडिया की रैंकिंग अभी भी जो 107 आई है, तो अभी भी हम लोग बहुत पीछे हैं, बहुत मतलब काम करना पड़ेगा इस सेक्टर में, क्योंकि हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसके अंदर भी हमने बोल रखा है कि, कि हम जो हंगर इंडेक्स है उसे जीरो हंगर इंडेक्स कर देंगे। तो इसमें देखो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि देखो नेशनल फूड सिक्योरिटी ये गवर्नमेंट और लोगों को देने के, आप लोग देखते हो कि गवर्नमेंट जो होती है वो एक रुपये दो रुपये कुछ लगा के मतलब लोगों को क्या फूड प्रोवाइड कराती है। मतलब कि क्या करती है पहले तो क्या करती है गवर्नमेंट जो है किस पे फार्मर पे एक एमएसपी के थ्रू, किस पे एमएसपी के थ्रू परचेज कर लेती है जो फूड वगैरह हो गए, जो मतलब जैसे गेहूं गेहूं चावल, और फिर उसके बाद जो नीडी पीपल हैं मतलब जो जो लोग जो लो, लोगों की जिसको ज़रूरत है उन्हें ये लो अमाउंट में, किस लो अमाउंट में मतलब एक रुपये दो रुपये किलो के हिसाब से मतलब इन्हें लोगों को दे देती है। तो ये गवर्नमेंट का मतलब ये ह्यूमैनिटी बोल सकते हैं, ह्यूमैनिटी बोल सकते हैं। जैसे बोले हमारा जो देश है वो एक कृत्रिम प्रधान कृषि प्रधान देश है। कृषि प्रधान देश होने के कारण भी अगर हमारे इंडिया में प्रॉब्लम होती तो ऐसा सोचो कि हम अगर हम मतलब कि जब कृषि प्रधान होते हुए भी हम मतलब अपने आप को बचा नहीं पा रहे तो, तो उसके बावजूद हमारे इंडिया में जैसे अब अभी तो ऐसा नहीं है, लेकिन तब भी जैसे हमारे आप जैसे 1947 या फिर उससे पहले के हम देखें तो इंडिया में एक टाइम इतनी पोजीशन ख़राब थी कि हम लोग मतलब खुद का अनाज खाने के लिए भी हम यूएसए से इंपोर्ट कर इंपोर्ट करना पड़ता था। लेकिन फिर अब धीमे धीमे हम लोग एक मतलब एक जो ग्रास रूट लेवल से लेकर अपर लेवल तक जो ये ये जो दूरी तय की है, इसमें अब अब आप लोग देखता है कि आप लोग देखा होगा कि हम लोग यू जैसे कि अफगानिस्तान हो गया, श्रीलंका हो गया, छोटी छोटी जैसे अफ्रीकी कंट्री, हम लोग ह्यूमैनिटेरियन ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंट प्रोवाइड करते हैं उन्हें, मतलब फ्री में फ्री में गेहूँ वगैरह देते हैं। तो ये क्या है कि वहाँ पे हम लोगों को इंडिया ने मतलब वहाँ से इतना मतलब अपने आप को बूस्टअप कर लिया है। तो ये बेसिकली हमारे एग्जाम पॉइंट की ये और ये हुआ किसके थ्रू, ये जो है इतना मतलब यहाँ इस पोजीशन पर आने में किसका है, सबसे ग्रीन रिवोल्यूशन, कि ग्रीन रेवोल्यूशन जो स्टार्ट हुआ था उसका ही पार्ट है ग्रीन रेवोल्यूशन का। उसकी वजह से हम लोग आज मतलब इंडिया में इतना अब गेहूं वगैरह बहुत ज़्यादा उपलब्ध होता है। जो ये स्कीम लाने का मेन इंटेंशन क्या है, जैसे कि ये जो स्कीम है वो प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जो स्टार्ट की गई, बेसिकली ये जो स्कीम है इससे इंटरलिंकिंग, ना कि ये दोनों अलग नहीं है, अलग है बट एक अंडर जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है उसके अंडर ही वर्क करेगी ये जो स्कीम है प्राइम प्राइम प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। इसके अंदर क्या होगा कि लोगों लोगों को फ्री में फूड दिसंबर 2023 तक फ्री में फूड मिलेगा। और यहाँ पे देखें तो अगर हम अब इसकी पहले हम इसकी हिस्ट्री देख लेते हैं, जो ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है क्या बेसिकली। इसे स्टार्ट करने दो हज़ार तीस सितंबर दस सितंबर 2013 में इसे लाया गया था और इसका ऑब्जेक्टिव ओनली एक ही था कि हम जो जो पुअर पीपल हैं वो एक लो लो एक क्वालिटी फूड अफोर्ड अफोर्डेबल प्राइस में खरीद सकें, तो इसलिए इसे लिया गया था, लाया गया था इस मतलब इस एक्ट को। और इसमें क्या था, सेवेंटी परसेंट जो रूरल मतलब गांव गांव देहात से सेवेंटी परसेंट लोगों को लिया गया और पचास परसेंट लोग जो शहरी कस्बा वगैरह होते हैं वहाँ से लिया गया था, अर्बन एरिया से। और ये एक मिलता किसके थ्रू था, वो जो टा, जो टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से जो दुकान से जो होती हैं उन पे मिलता था। और ये यहाँ पे अगर टोटल पॉपुलेशन बात तो सिक्सटी सेवन परसेंट था, मतलब सड़सठ परसेंट टोटल पॉपुलेशन का, मतलब पॉपुलेशन में सड़सठ परसेंट पॉपुलेशन इस स्कीम का लाभ उठा रही है और पहले से ही। और एलिजिबल क्या होता है इसके अंदर, देखो एलिजिबिलिटी क्या है, जो एक मतलब कि एक बिलो पॉवर्टी लाइन जैसे बीपीएल कार्ड वगैरह होता है, तो उसके अंदर जो लोग आते हैं अंत्योदय अंत्योदय अन्न योजना, उसके अंदर जो लोग आते हैं उनको ये ये प्रोवाइड किया जाता है। और इसके अंदर क्या होता है कि जैसे कि five K G food grain per person, मतलब पाँच किलो हर इंसान को मिलता है। तो उसमें जैसे गेहूँ, चावल और मोटा अनाज, मोटा अनाज में जैसे दाल वगैरह हो गई वो वगैरह, ये सब इसी के अंदर मिलती हैं। और यहाँ पे एक और पॉइंट है, जैसे कि ये जो लॉन्च किया गया था, जैसे कि आप देखो जो जब अब प्रोविज़न क्या था, जैसे यहाँ पे नेशनल फूड सिक्योरिटी के अंदर आप लोग देखते हो जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं उन्हें रुपए और फूड गवर्नमेंट अपनी तरफ से प्रोवाइड कराती है। और फिर और यहाँ पे हम लोग देखते हैं तो गवर्नमेंट गवर्नमेंट जैसे जैसे कोविड स्टार्ट हुआ था तो उसके बाद गवर्नमेंट ने एक तो देखो मनरेगा का जो तो बेस था उसे भी इंक्रीज़ कर दिया था। और क्योंकि मनरेगा के अंदर क्या होता है, हंड्रेड गारंटी एक्ट होता है, तो उसके अंदर कितने ओनली एक सौ बयासी रुपये से बढ़ा के दो सौ दो रुपये कर दिया गया था ये बेस बढ़ा के। तो और इसके अंदर जो लोग लोग काम इसके अंदर जो लोग काम करने वाले थे।
लगभग साढ़े साढ़े तेरह करोड़ से ऊपर लोग इसमें काम करते हैं। और ये इसके स्कीम एक बहुत बड़ी स्कीम थी। और ये आप लोग पता है उस टाइम एक और स्कीम स्टार्ट हुई थी जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, वो एक अन्य योजना, वो गरीब कल्याण योजना थी। इसके अंदर क्या था कि लोगों को दो दो हज़ार रुपये में एक में रुपये प्रोवाइड किए गए थे। वो मतलब कोविड जैसे कि क्या होता है इस इन स्कीमों ने एक एक बड़े डिजास्टर आने को रोक रोक लिया। क्योंकि अगर सपोज करो तो हम जैसे ही कोविड स्टार्ट हुआ तो लोगों की जॉब्स चली गई। फिर उसके बाद एक गवर्नमेंट ने मतलब इस जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट और प्रधानमंत्री गरीब गरीब कल्याण योजना, अन्य योजना, इन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प की है लो, लोगों को इस पेंडेमिक से बचा रोक बचाने के लिए। फिर इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आया था वो खेलो इंडिया डांस बोर्ड आया था। इसके अंदर क्या है कि एक ग्रास रूट लेवल पे लो, लो, लोगों लोगों को जागरूक करना उसके खेल के प्रति, और जो अपनी खेल में जैसे जो पैशनेट है जिस खेल में, उन्हें वो एथलीट्स लेवल पर जब खेलें तो उन्हें गवर्नमेंट जो इस पाँच लाख रुपए स्कॉलरशिप एनुअली आठ साल तक प्रोवाइड कराई, जो टैलेंटेड प्लेयर होते हैं, जो एथलीट्स लेवल पर जो खेल के आते हैं। और ये जो हम एक हमारे पास देखो इतना हो गया, ये एग्जाम में आया, वो सॉरी न्यूज़पेपर में आया, लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि ये जो है वो जो खेलो इंडिया डांस बोर्ड डांस बोर्ड ये है, ये ministry of youth affair and sports के अंदर आता है। ये किस मिनिस्ट्री के अंदर? Ministry of youth affair and sports. Joynagar माओ, अब जॉयनगर माओ एक लड्डू तरह देखते देखते रहे हो, ये इसे अभी हाल ही में जीआई टैग मिला है। जीआई टैग मिलने का एक्सटेंशन हुआ है इसका दस साल के लिए, क्योंकि ये जो जीआई टैग है ये एक वेस्ट बंगाल की सीजनल मिठाई है, सीजनल मिठाई जो वेस्ट बंगाल में मिलती है ये। और इसे फर्स्ट प्रिपेयर किया गया था आशुतोष दास जो जॉयनगर में, ये एक प्लेस पड़ता है वेस्ट बंगाल में, जो कि नाइनटीन नाइनटी जीरो फोर में, में इसे बनाया गया था। और आप जान लेते भाई जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग होता क्या है, क्यों दिया जाता है भाई इस एक पर्टिकुलर एरिया। जैसे सपोज करो दार्जिलिंग टी है, तो दार्जिलिंग टी के नाम पे कोई दूसरा बंदा उस, उस दूसरी कंपनी उसे बेच ना सके, तो उस जैसे सपोज करो किसी भी एरिया को अगर जीआई टैग मिल जाए तो उस एरिया को एक सपोज सर्टिफिकेट मिल जाता है वो चीज़ बेचने का, कोई दूसरा बंदा उसे नहीं, कोई कंपनी हो गई, ऑर्गेनाइजेशन हो गई, उसे बेच नहीं सकती है। तो वो यही होता है जीआई टैग का मतलब। और इसकी वैलिडिटी होती है वो दस साल की होती है। और जीआई टैग रजिस्टर करने के लिए अब हम लोग सिंपली एक फॉर्म फिल करना पड़ता है, फिर उसके बाद हमें वो स्पेसिफिकेशन देखी जाती है कि हाँ इसके मतलब जीआई टैग लेख है कि नहीं। और जीआई टैग मिलने से क्या होता है, एक लोकल जो इकोनॉमी है उससे बहुत ज़्यादा हेल्प होती है, क्योंकि क्या होता है कि इस एक एरिया को उस नाम से जाना जाता है। जैसे दार्जिलिंग टी हो गई, जैसे कुछ इंपॉर्टेंट दार्जिलिंग टी हो गई, कश्मीरी सैफरॉन हो गया, या बा, बासमती राय बासमती चावल हो गया। तो ये चीज़ें सब क्या है, यहाँ की जो लोग फिर मशहूर हो जाती है वहाँ चीज़, और फिर ये होती है इसका एक्सपोर्ट बढ़ जाता है, लोगों को इसके बारे में जान अवेयर होती है और एक्सपोर्ट जिससे उस एरिया की इकोनॉमिक कंडीशन बहुत ज़्यादा बूस्टअप हो जाती है।
और फर्स्ट, फर्स्ट जो, जो मतलब कि अब हमारे पॉइंट में आता है कि फर्स्ट बाय दार्जिलिंग जो टी है वो फर्स्ट प्रोडक्ट है जो जीआई टैग में सबमिट किया गया था। And thank you so much for watching video guys. अगर वीडियो के रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।